हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो इस उड़ों में हम आपको उताने वाले हैं कि अगर वाटसप स्टेटस में फोटो नहीं लग रहा है अपलोड नहीं हो रहा है तो कैसे सही करें तो अगर आप चनल पर पहली बार आएं तो उड़ियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है फिर थोड़ा नीचे आना है यहाँ पर आपको एक ओप्सन मिलेगा एप्स नाम का इस एप्स वाले ओप्सन पर क्लिक कर देना है तो इसलिए गाइस हम इस पर क्लिक कर देते हैं फिर उपर ओप्सन मिलेगा एप मेनेजमेंट या मैनेज एप का इस ओप्सन पर क्लिक करना है तो सभी apps यहाँ पर आ जाएंगे आपको आ जाना है नीचे WhatsApp को खोजना है यहाँ पर मिल जाएगा WhatsApp पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर Storage, Uges या Storage का Option मिलेगा इस Option पर क्लिक करना है फिर आपको यहाँ पर Cage का Option है Clear Cage इस पर क्लिक करके देखिए Back आ जाना है Clear Data नहीं करना है Clear Cage करना है फिर Back आना है फिर आपको एक Option मिलेगा Force Stop का यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पर क्लिक करके Force Stop यहाँ से कर देना है फिर आपको यहाँ पर Permission का एक Option मिलेगा permission वाले option पे click करना है फिर यहाँ पर उपर allow वाले रहेंगे और नीचे not allow या deny वाले रहेंगे तो यहाँ पर जो भी permission allow नहीं है आपको उस पे click करना है जैसे कि camera storage allow नहीं है तो हम camera पे click करते हैं फिर allow only while using the app या allow का option मिलेगा इस पे click कर देना है फिर बैकाना है फिर आपको दूसरे permission पे click करना है देखे allow access to media only तो इस प्रकार आप सभी को allow यहाँ से कर देना देखे सभी allow हो चुके हैं अब इतना करने के बाद बैकाना है mobile की home screen पर अब अपने mobile को एक बार switch off करके switch on करना है reboot या restart भी कर सकते हैं इतना सब कुछ करने के बाद whatsapp को open करना है अब चली status पे click करते हैं status हम लगाते हैं तो guys यहाँ पर चले लगा कर हम आपको दिखाते हैं देखे upload हो रहा है यहाँ पर अब देख सकते हैं हो चुका है status हमारा लग चुका है इस तरीके से आप भी लगा सकते हैं तो guys आज करने बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थेंक यू